नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। छोटी सी अपडेट है, जल्दी से दो मिनट में बता देते हैं। देखिए यहाँ पर क्या चीज़ें है, यूपी ट्रिपल सी अमर उजाला का ये संस्करण है, आप देख रहे हैं। यूपी ट्रिपल सी के बारे में यहाँ पे है कि द्विस्तरीय जो है भर्ती परीक्षा प्रणाली को जो है हरी झंडी मुख्यमंत्री जो है हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा जो है मंजूरी दी गई है। यानी कि आप जानते हैं कि अब जो है यूपी ट्रिपल सी के द्वारा जो भी यूपी में परीक्षाएं होंगी वो आपका PET के बाद होगा। PET परीक्षा आप पास करेंगे उसके बाद, यानी पहला स्तर ही आपका यही रहेगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो मैं छोटे में बताने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पर मेन जो बताया गया कि ज, जो है सरकार की ओर से ये आग्रह किया गया कि जो विभाग है वो जल्दी से जल्दी जो है यूपी ट्रिपल सी यानी कि जो है जो एग्ज़ाम कराने वाला जो आयोग है उसको जो है अपनी जो भी चीज़ें हैं, कितनी वैकेंसी है, ये सब आपका भेज दिया जाए, जिससे कि नियमानुसार जो भर्ती प्रस्ताव है इनको, इनका जो है प्री परीक्षा का जो तैयारी किया जा सके, इसके बारे में बताया गया है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताया गया है, वैकेंसी के बारे में बताया गया है कि जो नया ईडब्ल्यूएस आरक्षण प्रावधान की बात कर रहे हैं, यानी ईडब्ल्यूएस वाला जब ये आया था तब कुछ भर्तियां आई थी यहाँ पर भर्ती कराने के लिए, यानी कि यहाँ पर जो प्रस्ताव थे वो 550 तरह के यहाँ पर जो वैकेंसीज थी, ठीक है यहाँ पर दोस्तों। लेकिन यहाँ पर क्या बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है कि उस समय जो था मतलब फिर से लौटा दिया गया था कि ईडब्ल्यूएस को भी शामिल करके लेके आइए, ठीक है। तो यहाँ पर उस समय पैंतीस हजार, देखिए यहाँ पर बताया गया पैंतीस हजार के करीब में वैकेंसीज थी। और यहाँ पर आगे बताया जा रहा है कि आयोग के वरिष्ठ अधिकारी कोई हैं, उनके अनुसार अगर बात करें तो नए सिरे से जो भर्ती आएगी, ठीक है, इसमें दोस्तों ये आंकड़ा बढ़ सकता है और ये जो आपकी भर्ती हो जाएगी वो चालीस हजार के करीब में हो जाएगी, ठीक है। तो जल्दी आपके लिए चालीस हजार के करीब में वैकेंसी आने वाली है, ये दिमाग में बैठा लीजिए। साथ ही साथ वही यहाँ पर बताया गया कि ईडब्ल्यूएस यानी आर्थिक आधार पर जो कमजोर वर्ग है उनके लिए दस परसेंट का आरक्षण ये रहेगा, ये वही चीज़ है, दो बार बता दिया गया है। यहाँ पर वही चीज़ फिर आपका रिपीट किया गया है कि प्री परीक्षा की तैयारी हो सकती है। और यहाँ पर अगर आप आगे देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि यहाँ पर ये अमर उजाला ने बताया कि जो है युवाओं में काफ़ी नाराज़गी है और इसके लिए अमर उजाला ने आवाज़ भी उठाया था, इसके बारे में बताया गया है। साथ साथ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मेन चीज़ यहाँ पर बताया गया है, कई लोग यहाँ पर कई लोग सॉरी यहाँ पर कई लोग यहाँ पर पूछ रहे थे PET की परीक्षा जो है कब से स्टार्ट हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर मेन चीज़ बताया गया है, यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर बताया गया है कि आयोग के वे वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि आने वाले दिनों में पंचायत चुनाव व बोर्ड परीक्षाएं होनी है, ठीक है। इसके लिए क्या बताया गया है, इनके जो है कार्यक्रम को ध्यान में रखकर मार्च अप्रैल में प्री परीक्षा जो है यहाँ पर कराए जाने पर विचार होगा। यानी मार्च और अप्रैल के आसपास जो है आपका प्री परीक्षा यानी PET कह लें तो PET होने का चांस है। तो जो लोग अभी तक तैयारी नहीं कर रहे थे तैयारी करिए, क्योंकि आगे जो भी वैकेंसी आएगी उसमें PET आपका मान नहीं होगा, PET पास नहीं कर पाएंगे, मन नहीं किए रहेंगे। तो आप जान रहे हैं ये PET का कई लोग पूछ रहे होंगे, तो ये जो है PET जो है साल में दो बार कराने का जो है यहाँ पर अभी तक प्रस्ताव है कि दो बार होगा साल में छः छः महीने पे।
और उसका नंबर आप कहेंगे कि प्री इसी को पास करके आप जो है मेन परीक्षा में बैठेंगे, ठीक है। कोई भी वैकेंसी आती है तो ये आप पास किए रहेंगे, जैसे कि टेट नहीं होता, टेट पास किए रहेंगे तो टीचर में जाएंगे, वैसे ही ये है। तो प्री परीक्षा के लिए तैयारी जो भी लोग कर रहे हैं, अभी देखिए सिलेबस नहीं आया प्री परीक्षा के लिए, लेकिन देखिए हिंदी आपकी रहेगी, यूपी का एग्जाम है तो ये अपने से दिमाग लगा लीजिए, जीएस तो रहेगा ही, हर एक एग्जाम में आता है, ये दोनों रहेगा ही, और रीजनिंग भी रहने का पूरा पूरा चांस है। मैथ रह सकता है या नहीं रह सकता है इसके बारे में कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये तीनों तो रहेगा ही। अगर आप किसी भी एग्जाम का देखें तो पैटर्न ऐसा रहता ही है। तो प्री परीक्षा के लिए आप हिंदी, जीएस और रीजनिंग पर थोड़ा सा कमांड कर लीजिए, आगे एग्जाम ये होने वाला है, ठीक है। तो छोटी सी अपडेट थी, सोचा आप सभी लोग बता दें। आशा करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। आपका लाइक शेयर और अच्छे अच्छे कमेंट ही हमें मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। हमारे वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।